अस्सलाम वालेकुम my beautiful YouTube family. आज हम बनाएंगे urad gosht जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बन के रेडी होता है। नॉर्मली दाल गोश्त के मुकाबले पे ये काफ़ी फेमस रेसिपी है, लेकिन अगर आप चैनल पे न्यू आए हैं तो Ruby's bakes को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं urad gosht। और urad gosht के लिए हमने ये 300 ग्राम उड़द लिए हुए हैं और हमने अच्छे से वॉश करके और आधे घंटे के लिए हमने उड़द को भिगाया है। ऐसे करने से हमारे उड़द जल्दी से गल जाते हैं। आधे घंटे के लिए या फिर एक घंटे के लिए उड़द को भिगा दें। ट्रांसफ़र करेंगे हम प्रेशर कुकर में। और अगर आप आधे घंटे के लिए उड़द को नहीं भिगा रहे हैं, ऐसे ही बना रहे हैं, तो इसमें तीन गुना ज़्यादा क्वांटिटी में पानी चाहिए होगा, क्योंकि उड़द हमारे भीगे हुए हैं तो इसमें हम छः से सात कप पानी डालेंगे और तकरीबन इसमें हम डेढ़ लीटर पानी ऐड करेंगे। देखिए उर्दू में पानी चला गया। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे इसमें। अदरक लहसुन के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमने दरदरा पीस लिया है, छः से सात हमने हरी मिर्च ली और बारीक बारीक हमने दरदरा पीसा है उसको। वन टेबल स्पून इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। और ये एक प्याज है जिसको रफली चॉप किया हुआ है मैंने, और ये भी इसी में डाल देंगे। Half table spoon red chilli का पाउडर जाएगा और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी इसमें रेड चिली या फिर ग्रीन चिली का यूज़ कर सकते हैं, जितना स्पाइसी आपको पसंद है। वन टेबल स्पून इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। दो से तीन हम इसमें तेज़पात पत्ता डाल देंगे। दो सफ़ेद इलायची डाल देंगे। चार इसमें लौंग जाएगी। उर्दू में हमने सारे खड़े गरम मसाले यूज़ किए हैं तो इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है urad gosht में। और हाफ़ टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। वन टेबल स्पून हमने इसमें नमक ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें नमक की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको नमक पसंद है उसके हिसाब से आप इसमें नमक ऐड कर दें। टू टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दें और प्रेशर कुकर को अभी हम कवर कर देंगे। प्रेशर कुकर को हाई फ्लेम पे रखेंगे और हमने उड़द को भिगाया हुआ था तो आठ से दस इसमें प्रेशर आएगा और उड़द हमारे अच्छे से गल जाएंगे। चलते हैं अभी सेकंड स्टेप की तरफ। यहाँ पर देखिए मैंने ये गोश्त लिया हुआ है, बफेलो का गोश्त लिया है हमने और हमने अच्छे से वॉश कर लिया है गोश्त को। और गोश्त में हमने फैट वगैरह बिल्कुल भी नहीं है इसमें, तो हम इसमें ऑयल ज़्यादा यूज़ करेंगे। प्रेशर कुकर में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे।
और अगर आप फेट वाला गोश्त ले रहे हैं तो उसमें आप ऑयल का कम यूज़ करें। हमने हरी मिर्च को दरदरा पीसा हुआ है तो वन टेबल स्पून हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे वन टेबल स्पून। एक प्याज लिया हुआ है मैंने, रफली चॉप करके प्याज लिया है और ये भी इसी में ऐड कर देंगे। कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून। हमें मसालों में थोड़ा सा ध्यान रखना है क्योंकि हमने उड़द में भी मसाले ऐड किए हुए हैं। वन फोर्थ टेबल स्पून इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। हाफ़ टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे इसी में। दो से तीन हम इसमें तेज़पात पत्ता डाल देंगे, एक हम दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, एक जावित्री डाल देंगे और तीन इसमें लौंग ऐड कर देंगे। और इसमें अभी हम ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल हम इसमें ज़्यादा यूज़ करेंगे, 200 ग्राम ऑयल डाल देंगे इसमें हम। जैसे कि मैंने पहले बताया हुआ है कि हमारा जो गोश्त है वो ज़्यादा फेट वाला गोश्त नहीं है, इसके लिए इसमें हम ज़्यादा ऑयल का यूज़ करेंगे। और अगर आप फेट वाला गोश्त ले रहे हैं तो ऑयल कम इसमें यूज़ कर लें। वन टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। हाफ़ गिलास इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। हाई फ्लेम पे हम गोश्त को गला लेंगे और अभी इसे हम कवर कर देंगे और इसमें हम चार से पाँच प्रेशर आने देंगे। गोश्त हमारा रेडी हो रहा है तो इधर हम देख लेते हैं उड़द को और नेचुरली इसमें से हम प्रेशर निकाल देंगे। आठ से दस हमने इसमें प्रेशर लिया है और देखिए हमारे उड़द भी अच्छे से गल गए इसमें। उड़द तो देखिए हमारे अच्छे से गल गए, लेकिन अभी ये खिले खिले दिख रहे हैं तो अभी हम हाई फ्लेम पे ही उड़द को रखेंगे। अब इसे अभी हम अच्छे से चला देंगे और एक हम मैशर लेंगे। मैशर से हम इसे अच्छे से घोट देंगे, मैश कर लेंगे। आप उड़द को जितने अच्छे से मैश करेंगे ये इतने ही डिलीशियस बन के रेडी होंगे। और छः से सात मिनट हम इनको ऐसे ही घोटेंगे। छः से सात मिनट इसे मैश कर ले या फिर उससे ज़्यादा भी आप इसे मैश कर सकते हैं। ये इतने टेस्टी बनेंगे जितने भी ये घुटेंगे। और इधर अब हम देख लेते हैं गोश्त को। इसे अब ये हम ऐसे ही छोड़ देंगे और नेचुरली इसमें से भी हम प्रेशर निकाल देंगे। फाइनली देखें गोश्त भी हमारा रेडी हो चुका है। दस मिनट हम प्रेशर कुकर को ऐसे ही खोल के भूनेंगे और इसमें से जितनी भी स्मेल वगैरह है वो भी सब ख़त्म हो जाएगी। इसमें से इतनी अच्छी खुशबू आएगी जब आप इसे दस मिनट ऐसे ही भूनेंगे खोल के। और मीडियम टू हाई पे हम इसे भूनेंगे अभी।
इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, आधी कप इसमें पानी ऐड कर दें और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए ऐसे ही हम कवर कर देंगे। चलते हैं अभी हम थर्ड स्टेप की तरफ। इधर हम जीरा RICE बना लेंगे। इतने हमने ये पानी लिया हुआ है, हाफ टेबल स्पून हम इसमें ज़ीरा डाल देंगे। दो हमने इसमें डाले बादाम के फूल और दो हमने इसमें दो से तीन डाली लौंग, एक हमने डाला इसमें दालचीनी का टुकड़ा, दो इसमें हमने तेज़पात पत्ता ऐड किया है और इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। पानी को हम गर्म होने तक वेट करेंगे। पानी देखिए अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें अब हम RICE डाल देंगे। RICE को हमने अच्छे से वॉश करके आधे घंटे के लिए भिगाया था और उससे क्या होता है, भिगाने से कि RICE एकदम से खिले खिले और सॉफ्ट बनते हैं। हमने फ्लेम को एकदम से हाई किया हुआ है यहाँ पर और हम ये ज़ीरा RICE बना रहे हैं। आप चाहें तो नॉर्मली RICE भी बना सकते हैं, लेकिन urad gosht के साथ में ये ज़ीरा RICE का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसे अभी हम चला देंगे। हमने सारे मसाले इसमें ऐड कर दिए, नमक वगैरह जो भी था हमने सब ऐड कर दिया। हाई फ्लेम पे हम इसे ऐसे ही कवर कर देंगे और हम पाँच मिनट के बाद में इसे बीच में चेक करेंगे। चलते हैं अभी उड़द की तरफ। उड़द देखें हमने शिफ्ट किए हैं इसमें पतीली में, प्रेशर कुकर से हमने पतीले में शिफ्ट कर लिए उड़द को और हमने देखें छः से सात मिनट अच्छे से इसको घोट लिया है उड़द को। उड़द भी अच्छे से हमारे रेडी हो गए इधर। अब इसमें हम डालेंगे हमने जो गोश्त रेडी किया था वो ऐड कर देंगे इसमें हम। गोश्त को हमने 10 मिनट के लिए भून लिया है और जितनी भी स्मेल वगैरह जो भी थी वो सब ख़त्म हो गई और ये इतनी अच्छे से एकदम से परफेक्ट ये भुन गया है गोश्त। और उड़द भी अभी हमारे ये बहुत ठीक हैं, तो इसमें अभी हम थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। और जिसमें हमने प्रेशर कुकर में हमने गोश्त भुना हुआ है उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा तरी रह जाती है और मसाले भी होते हैं, तो वही पानी डाल देंगे। हमने एक गिलास के करीब इसमें पानी ऐड किया है और अच्छे से अभी हम मिक्स कर देंगे गोश्त और हमने पानी ऐड किया है इसमें, तो अच्छे से चला देंगे। फ्लेम को हमने यहाँ पर लो किया हुआ है और 10 मिनट हम लो फ्लेम पे ही इसे कुक करेंगे। और इसमें हमने गोश्त ऐड किया है और हमने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है, तो सब अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें अभी हम ऐड करेंगे धनिया, बारीक बारीक धनिया कट कर लें और इसी में ऐड कर दें। हमने आधा कप के करीब इसमें धनिया ऐड किया है। वन फोर टेबल स्पून इसमें हम डालेंगे होममेड हमारा ये गरम मसाला है। दस मिनट के लिए अभी हम इन्हें कवर कर देंगे।
और बीच में देखें हम चावल भी देख लेंगे, चावल भी हमारे लगभग बन के रेडी होने लगे। अभी इसमें हमें पाँच मिनट और ऐसे ही कुक करेंगे चावल को, थोड़ी सी इसमें अभी कसर है। दस मिनट हो गए, दस मिनट के बाद देखें हमारे उड़द बन के एकदम से रेडी हो गए। फ्लेम को अभी हम ऑफ़ कर देंगे और इधर देखें चावल भी हमारे एकदम से बन के रेडी हो गए, कितने खिले खिले चावल बने हमारे। पानी भी देखें इसमें एब्जॉर्ब हो गया है, फ्लेम को अभी हम ऑफ़ कर देंगे। और ये शादी वगैरह में एकदम पॉपुलर डिश है, इसे ज़रूर ट्राई करें। ये इतनी टेस्टी बनती है, जब इसे एक बार बनाएंगे तो इसकी डिमांड आपको बार बार आने वाली है। ये इतनी टेस्टी बनती है। और अभी हम सर्व करेंगे एक बोल में। urad gosht के साथ में हम ज़ीरा RICE भी सर्व करेंगे। और हमने इसमें थोड़े से कलर का यूज़ किया है ज़ीरा RICE में, इससे हमारी ज़ीरा RICE और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। और खाने में भी ये दोनों ही चीज़ें इतनी टेस्टी लगती हैं, इसे ज़रूर ट्राई करें। और उम्मीद करती हूँ मेरी दोनों ही recipe आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है, इसे ज़रूर ट्राई करना। और दोस्तों और फैमिली के साथ में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपकी ये दोनों recipe कैसी बनी। और आपके कमेंट पढ़ना मुझे बेहद पसंद है। और चैनल पे नहीं आए तो Ruby's bakes को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाएं। Ruby's bakes को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thank you for watching this video.